यदि शनि, चंद्रमा, सूर्य और बुध सभी एक ही भाव में हों तो क्या होगा? जब शनि, चंद्रमा, सूर्य और बुध सभी जन्म कुंडली में एक ही भाव में हों तो यह एक शक्तिशाली और जटिल संयोजन बनाता है। इनमें से प्रत्येक ग्रह की अपनी अनूठी ऊर्जा होती है और उनकी परस्पर क्रिया चुनौतियों और अवसरों दोनों का परिणाम हो सकती है। शनि अनुशासन, प्रतिबंध और दीर्घकालिक सबक लाता है, जबकि चंद्रमा भावनाओं, मन और अंतर्ज्ञान का प्रतिनिधित्व करता है। सूर्य अहंकार, अधिकार और आत्म अभिव्यक्ति का प्रतीक है, जबकि बुध बुद्धि, संचार और निर्णय लेने को नियंत्रित करता है। जब ये ऊर्जाएं एक भाव में एकत्रित होती हैं, तो यह आंतरिक संघर्ष का कारण बन सकती है, विशेष रूप से चंद्रमा की भावनाओं और सूर्य के अहंकार के बीच, जबकि शनि का प्रभाव देरी या कठिनाइयां पैदा कर सकता है। इस संयोजन के परिणामस्वरूप मानसिक तनाव, खुद को व्यक्त करने में कठिनाई या अधिकार वाले लोगों के साथ तनावपूर्ण संबंध हो सकते हैं। हालांकि, यदि यह अच्छी तरह से देखा जाए, तो ये गहन ज्ञान, मजबूत लचीलापन और विचारशील, अनुशासित मन भी पैदा कर सकता है। जिस भाव और राशि में ये संयोजन होता है, उसे समझना गहन व्याख्या के लिए आवश्यक है। अधिक जानकारी के लिए कृपया हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की सदस्यता लें।